So hello friends, this is me Saurav Singh and you are watching King Express YouTube channel. So friends, आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि मैं अपने यूट्यूब चैनल के लिए कैसे Thumbnails को बनाता हूं। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं जो है इसको लेकर पूरी डिटेल को जो है इसके पूरे प्रोसेस को जो जो है मैं यहाँ पे डेलिनिएट करूँगा, डिस्क्राइब करूँगा। और फ्रेंड्स, मैं इसको लेकर अपने कम्युनिटी टैब में भी लोगों से पूछा था तो लोगों ने ज़्यादा लोगों ने तो नहीं, तो मतलब बस छः लोगों ने ही वोट किया था और सभी ने यस पे वोट किया था। अब हालांकि मुझे पता नहीं कि है कि इस पर कितना व्यूज़ आएगा, हालांकि मुझे तो कम ही का उम्मीद है क्योंकि इस पर मुझे नहीं लगता है कि इस पर ज़्यादा व्यूज़ आ पाएगा, बट फिर भी छः लोगों ने बोला था करने के लिए, तो और मुझे भी लग रहा था कि बनाना चाहिए, तो मैं इस वीडियो को मैं बना रहा हूँ। थोड़ी ये अलग हो सकती है वीडियो बाकी के वीडियोज़ से, तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि मैं ज़्यादातर जो है वीडियोज़ जो है अपडेट्स को लेकर ही बनाता हूं, सॉफ्टवेयर अपडेट्स को लेकर के। तो मैं इस वीडियो में उसी को डिवोटेड में बनाऊंगा कि मतलब अपडेट्स को लेकर के मैं जो Thumbnail बनाता हूं उसे मैं कैसे बनाता हूं, स्पेसिफिकली जो है अपडेट्स के बारे में ही होगा। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें जिससे कि आप वीडियो देख सकें सबसे पहले। सो फ्रेंड्स, जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं जो है ये जो अपडेट का जो सॉरी Thumbnail का जो वीडियो है मैं अपडेट्स को लेकर के बनाऊंगा। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया, मेरा ज़्यादातर जो वीडियोस हैं वो अपडेट्स को लेकर होती हैं, तो मैं अपडेट्स के वीडियो में जो है Thumbnail कैसे बनाता हूं तो उसके बारे में मैं आपको बताऊँगा। तो फ्रेंड्स, मान लेते हैं ये है कि ये जो हमारा अपडेट है, ये जो स्क्रीनशॉट है, मतलब ये जो यहाँ पर फ्रेम आपको दिख रहा है ये अपडेट का है। तो चलिए मैं सबसे पहले मैं इसका स्क्रीनशॉट ले लूँगा। तो जैसे कि लेने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो एडिट का एक ऑप्शन आता है, उसके बाद यहाँ पर आपको एक फ्रेम्ड स्क्रीनशॉट का यहाँ पे दिख रहा है, तो वहाँ पे मैं सबसे पहले मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो चलिए मैंने इसका जो मतलब इसका जो है स्क्रीनशॉट ले लिया है, वो भी एक फ्रेम में। और उसके बाद जो है मैं फ्रेंड्स मैं अपने जो है एक एप्लीकेशन में जाऊंगा जिसका नाम है PixalLab, जो कि आपको ईजीली जो है प्ले स्टोर पे मिल जाएगा। तो मैं इसी से जो है अपना Thumbnails वगैरह बनाता हूँ। तो जब मैंने फ्रेम्ड स्क्रीनशॉट को ले लिया है तो उसके बाद मैं यहाँ पर जाऊँगा PixalLab में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि अब आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बहुत सारे बैकग्राउंड्स दिख रहे होंगे नीचे में एकदम। तो मैं यहाँ पे तो चलिए मैं यहाँ पे वाइट को चूज़ करता हूँ, सबसे लेफ्ट में सॉरी सबसे राइट में है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको जो है यहाँ पे सबसे पहले आपको जब देखोगे राइट हैंड साइड में आपको यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे आपको जाना है इमेज साइज में आपको क्लिक करना है। इसके बाद जो है फ्रेंड्स आपको यहाँ पे यूट्यूब Thumbnail क्लिक कर देना है। तो आपको उसके बाद जो है फ्रेंड्स ये जो है यूट्यूब के Thumbnail के साइज में आ जाएगा। उसके बाद जब आप देख सकते हो फ्रेंड्स कि आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड में आपको यहाँ पे एक प्लस का आइकन दिख रहा होगा, तो सिंपली यहाँ पे आपको क्लिक करना है। और उसके बाद यहाँ पे आपको जो भी यहाँ पे आपको फ़ोन में जो भी स्क्रीनशॉट मैंने लिया था जिसे भी मुझे यहाँ पे लगाना होगा तो मैं उसे ढूंढ करके यहाँ पे मैं लगा दूंगा कुछ इस तरीके से, जैसा कि आप देख सकते हो।
तो जैसे कि आप देख सकते हो मैं इसे थोड़ा क्रॉप करूँगा, इसके साइज को मैं डिक्रीज़ करूँगा। तो चलिए, तो इसी तरह से जैसा कि आप भी देखते होगे फ्रेंड्स कि मेरा जो अपडेट्स का वीडियो होता है वो कुछ इसी तरह का होता है। अब उसके बाद मैं उसी प्लस के आइकन पे क्लिक करने के बाद मैं जो है टेक्स्ट यहाँ पे लगाऊंगा। तो मैं यहाँ पे लगा देता हूँ। हाँ, सबसे पहले जो है मैं यहाँ पे एक फायर भी देता हूँ फ्रेंड्स, जैसा कि आप देखो देखे होंगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे फायर को ही यहाँ पे दे देता हूँ कुछ इस तरीके से। आपने मेरे अपडेट्स के वीडियो में लगभग मैक्सिमम वीडियोज़ में आपने ऐसा ही देखा होगा। उसके बाद मैं यहाँ पे फिर प्लस के साइन पे, पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे मुझे जो भी टेक्स्ट यहाँ पे देने होंगे मैं यहाँ पे दे सकता हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो how I make thumbnail, ऐसा मैं यहाँ पे लिखूँगा, how I make thumbnails. उसके बाद जैसा कि आप देख सकते हो तो फिर इसका जो है मैं इसके जो लेंथ को मैं इंक्रीज़ कर रहा हूँ किया। उसके बाद मैं यहाँ पे इसका कलर को मैं सबसे पहले मैं वाइट कर दे रहा हूँ। उसके बाद जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारे सेटिंग्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं। तो मैं इसका जो है फ़ॉन्ट का भी आपको चेंज करने का ऑप्शन मिलता है, तो ज़्यादातर तो मैं इसे यूज करता हूँ इसको। तो चलिए अब उसके बाद यहाँ पे अब इसे बोल्ड करना चाहो तो उस तरीके से भी आप इसे कर सकते हो। हालांकि अभी दिख नहीं रहा है क्योंकि मैंने इसे वाइट कर रखा था। तो अब दिख गया है फ्रेंड्स, क्योंकि मैंने अब यहाँ पे बैकग्राउंड भी यहाँ पे अटैच कर दिया हूँ। तो जैसा कि आप देख सकते हो जब मैंने बैकग्राउंड का ऑप्शन यहाँ पे दिया है तो बहुत ही बेहतरीन दिख रहा है। तो उसके बाद मैं यहाँ पे एक स्ट्रोक भी लगा दूंगा फ्रेंड्स, जिससे कि और यह बेहतर दिखेगा, कुछ ज़्यादा इसमें शार्पनेस आएगी, क्लैरिटी आएगी जब स्ट्रोक को ऑन करने के बाद। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मैंने इसका जो है स्ट्रोक को भी ऑन कर दिया है। तो उसके बाद तो चलिए अब यहाँ पे नेक्स्ट जो है वर्ड को हम लेते हैं, टेक्स्ट को लेते हैं। तो फिर से वही प्रोसेस है। तो उसके बाद मैं लिखूँगा यहाँ पे फॉर यूट्यूब, कुछ इस तरीके से। तो इसमें भी मुझे जो है इसे कलर करना है, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे कलर के ऑप्शन में जाऊँगा और इसे मैं वाइट कर दूँगा, ठीक है। और उसके बाद मैं फ़ॉन्ट के ऑप्शन पे चला जाता हूँ। उसके बाद मैं इसको भी थोड़ा बोल्ड कर देता हूँ, बोल्ड। उसके बाद फिर से हम लोग जाते हैं इसके बैकग्राउंड में। बैकग्राउंड में जाने के बाद फ्रेंड जो है मैं इसका जो है और मैं थोड़ा इसका और कलर भी चेंज कर देता हूँ यूट्यूब का जो है, जहाँ फॉर यूट्यूब है तो कुछ इस तरीके से आप कर सकते हो। जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे टेक्स्ट को कवर करके आपको जो भी यहाँ पे लगाना है आप कर सकते हो कुछ इस तरीके से। तो जैसा कि आप देख सकते हो फ्रेंड्स कुछ इस तरीके से आप भी यहाँ पे कर सकते हो, जैसे कि मैं यहाँ पे मैंने किया है। अब उसके बाद मैं यहाँ पे स्ट्रोक को फिर से यहाँ पे इनेबल कर दूंगा।
स्ट्रोक से बहुत ही बेहतरीन दिखता है फ्रेंड्स। तो चलिए स्ट्रोक भी यहाँ पे ऑन हो चुका है। और उसके बाद मैं यहाँ पे एक और इमोजी को मैं यहाँ पे यूज़ करता हूँ, शायद आपने गौर किया होगा। तो, तो, तो चलिए मैं उसे भी यहाँ पे लगा के दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मैं जो है इसे एडजस्ट कर लेता हूँ बिल्कुल भी अच्छे तरीके से, थोड़ा ऊपर। तो चलिए अब एक और इमोजी को मैं यहाँ पे, अब यहाँ पे मैं इसे अटैच करूँगा। तो चलिए अब जो है नेक्स्ट इमोजी जो है हमारा, अब इसे भी मैं यहाँ पे दे देता हूँ। सबसे लास्ट का ये प्रोसेस है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हो मैंने भी इसे लगा दिया है। तो कुछ इस तरीके से आप भी इसे बना सकते हो। और, और अगर आपको जो है इसे सेव करना है तो राइट हैंड साइड में जाना है, एक्सपोर्ट इमेज पे कर देना है। I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. मिलते हैं अगले किसी वीडियो में।